कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने विश्वास मत का सामना किए बगैर ही शनिवार को इस्तीफा देने की घोषणा कर दी और इस तरह कर्नाटक में तीन दिन पुरानी येदियुरप्पा सरकार गिर गई। इसके बाद जेडीएस कांग्रेस गठबंधन के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार एचडी कुमारस्वामी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया गया है। वह तेईस मई को शपथ लेंगे। इससे पहले चेहरे पर हार के भाव के साथ येदियुरप्पा ने एक संक्षिप्त भावनात्मक भाषण के बाद विधानसभा के पटल पर अपने निर्णय की घोषणा की। उन्होंने कहा, मैं मुख्यमंत्री के रूप में इस्तीफा देने जा रहा हूँ। मैं राजभवन जाऊंगा और अपना इस्तीफा सौंप दूंगा। गौरतलब है कि 15 मई को घोषित चुनाव परिणामों में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलने के कारण राजनीतिक अस्थिरता पैदा हो गई थी। भाजपा हालांकि 104 सीटें प्राप्त करके सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी, लेकिन वह बहुमत से कुछ दूर रह गई थी। कांग्रेस 78 सीटों पर जीत दर्ज करके दूसरे स्थान पर रही थी, जबकि जदएस को सैंतीस सीटों पर जीत मिली थी। इसके बाद कांग्रेस और जदएस ने गठबंधन कर लिया। कर्नाटक में अब तक क्या पंद्रह बड़ी बातें। येदियुरप्पा के इस्तीफे के कुछ घंटे बाद जदएस कांग्रेस बसपा गठबंधन के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार एचडी कुमारस्वामी ने राज्यपाल वजुभाई वाला से मुलाकात की और उन्होंने कहा कि उन्हें सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया गया है। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार इक्कीस मई को शपथ ग्रहण करेगी। इसके बाद उन्होंने कहा कि नई सरकार अब इक्कीस मई की बजाय तेईस मई को शपथ लेगी। उन्होंने तारीख में परिवर्तन का कारण नहीं बताया है। वहीं जेडीएस के एक नेता ने कहा कि इक्कीस मई को पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि होती है, इसलिए शपथ ग्रहण की तारीख में परिवर्तन किया गया है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कर्नाटक में तीन दिन पुरानी भाजपा सरकार के नाटकीय घटनाक्रम में गिर जाने को क्षेत्रीय मोर्चे की जीत बताया। तृणमूल कांग्रेस प्रमुख को नामित मुख्यमंत्री एचडी कुमारस्वामी ने फोन कर बुधवार को होने वाले शपथ ग्रहण समारोह के लिए आमंत्रित किया है। दरअसल ममता बनर्जी ने दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनावों में भाजपा का मुकाबला करने के लिए संघीय मोर्चा बनाने का विचार दिया है। कर्नाटक में तेजी से बदलते राजनीतिक घटनाक्रम में ममता जदेस प्रमुख एच डी देवेगौड़ा, उनके बेटे कुमारस्वामी और अन्य प्रमुख नेताओं के संपर्क में रही हैं। शक्ति परीक्षण का सामना किए बगैर येदियुरप्पा के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद तृणमूल प्रमुख ने देवेगौड़ा, कुमारस्वामी और कांग्रेस को बधाई भी दी थी। जदएस प्रमुख और पूर्व प्रधानमंत्री एचडी देवेगौड़ा के अट्ठावन वर्षीय बेटे ने कहा कि राज्यपाल ने उन्हें बहुमत साबित करने के लिए पंद्रह दिन का समय दिया है, लेकिन उन्होंने कहा, हमें पंद्रह दिनों की जरूरत नहीं है। कांग्रेस जदएस गठबंधन ने दो सौ चौबीस सदस्यीय विधानसभा में एक सौ सत्रह विधायकों के समर्थन का दावा किया है। दो सीटों पर विभिन्न कारणों से मतदान नहीं हुआ था, जबकि कुमारस्वामी दो सीटों से चुनाव जीते। भाजपा द्वारा विधायकों की खरीद फरोख्त के आरोपों के बीच कांग्रेस अपने विधायकों को बेंगलुरु के बाहर एक रिजॉर्ट ले गई, जबकि जदएस के विधायक राज्य की राजधानी में एक होटल में रहे।
इसके बाद उन्हें हैदराबाद के एक होटल ले जाया गया और कांग्रेस जदएस की याचिका पर बहुमत साबित किए जाने संबंधी सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद विधायक वापस लौटे। इस बीच कांग्रेस ने एक ऑडियो टेप जारी किया जिसमें मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा एक विधायक को कथित रूप से प्रलोभन देते हुए कहते सुने गए कि यदि वे विश्वास मत के दौरान भाजपा सरकार का समर्थन करते हुए तो उन्हें मंत्री पद दिया जाएगा। इस तरह के आरोप भी लगाए गए कि कांग्रेस विधायक आनंद सिंह को भाजपा ने बंधक बना लिया, लेकिन वे येदियुरप्पा के अपना भाषण शुरू करने से कुछ मिनट पहले विधानसभा पहुंच गए। सूत्रों ने बताया कि पार्टी जानती थी कि येदियुरप्पा जरूरी संख्या नहीं जुटा पाएंगे और इन परिस्थितियों में वे विश्वास मत जीतने के प्रति लगातार निराश हो रही थी और कम से कम नैतिक स्तर पर खुद को बचाए रखना चाहती थी। सूत्रों के मुताबिक येदियुरप्पा के पास शनिवार सुबह ही यह संदेश पहुंचा। जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि पारदर्शिता सुनिश्चित करने का सबसे अच्छा तरीका है लाइव स्ट्रीमिंग, तभी विश्वास मत से ठीक पहले नाटकीय इस्तीफे और भाषण की तैयारी शुरू हो गई थी।